Hello students, welcome to the online classes of R L academy. Students, upon article writing पढ़ रहे थे और article Writing में कुछ टॉपिक्स पर मैं आपको article सिखा चुका हूँ। आज आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर के आया हूँ जो कि आपकी एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। और आज का जो article है वो आरबीएससी और सीबीएसई दोनों बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। और जिस टॉपिक पे आज अपन article सीखने वाले हैं उस टॉपिक का नेम है Thepersonwhoimpressedmemost, कि वह व्यक्ति जिसने मेरे को सबसे ज़्यादा इम्प्रेस किया। या आ जाए कोई आइडियल पर्सन पे आ जाए, तो यहाँ पे बच्चों जिस पर्सन के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ जिसने मेरे को सबसे ज़्यादा इम्प्रेस किया उसका नेम है Doctor Abdul Kalam, जिसकी आपको पिक्चर दिख रही होगी। तो यहाँ पे मैं जो article आपको लिखवाने वाला हूँ वो किसके बारे में लिखवाने वाला हूँ, वह Doctor Abdul Kalam के बारे में लिखवाने वाला हूँ। अगर आपको कोई दूसरे पर्सन ने प्रभावित किया और आप उसके बारे में लिखना चाहते हो तो आप उसके बारे में भी लिख सकते हो। जैसे कि आपको महात्मा गांधी ने प्रभावित किया तो आप किसके बारे में लिख दीजिए, महात्मा गांधी के बारे में लिख दीजिए। अगर आपको भगत सिंह के बारे में, भगत सिंह ने यानी कि प्रभावित किया तो आप भगत सिंह के बारे में लिख दीजिए। जिस भी पर्सन ने आपको प्रभावित किया, कोई अच्छी पर्सनैलिटी है, उसके बारे में आप लिख दीजिए। तो देखिए अपन स्टार्ट करते हैं किस तरह से आपको लिखना है। तो मैंने आपको बताया था नए पेज से आपको स्टार्ट करना है। सबसे पहले जिस टॉपिक पे आप article लिख रहे हो उसे का टाइटल दीजिए और वो भी कैपिटल लेटर के अंदर। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया है Thepersonwhoimpressedmemost, कि वह पर्सन जिसने मेरे को सबसे ज़्यादा इम्प्रेस किया। या आ जाए आइडियल पर्सन आ जाए, कोई आदर्श पर्सन आ जाए, तो जो भी पर्सन जिसके बारे में भी आपको आता है, लर्न किया हुआ है, वो आप लिख दीजिए। तो देखिए सबसे पहले आपने टाइटल लिखा, उसके बाद article लिख रहे हो तो किसके बारे में, कौन लिख रहा है article, तो राइटर का नेम लिख दीजिए। राइटर जैसे निखिल जांगिड़, ये लिख दीजिए। अब मेरे को जिस पर्सन ने प्रभावित किया है उसका नेम क्या है, Doctor APJ Abdul Kalam है। तो मैं उसके बारे में आपको यानी कि बताने वाला हूँ। अगर आपको कोई दूसरी पर्सनैलिटी के बारे में, साइंटिस्ट के बारे में, एक अच्छा फेमस होना ज़रूरी है, वो उसके बारे में आप लिख दीजिए। तो अपन स्टार्ट करते हैं, देखिए किस तरह से अपन इसको यानी कि पढ़ने वाले हैं। तो देखिए Thepersonwhoimpressedmemost, वह व्यक्ति जिसने मेरे को सबसे ज़्यादा इम्प्रेस किया वो वो कौन थे, Doctor APJ Abdul Kalam. Doctor APJ Abdul Kalam ऐसे पर्सन थे जिसने मेरे को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया। अब आप उसके बारे में लिखिए कि ऐसा उसमें क्या था जिसने, जिससे आप प्रभावित हुए। तो देखिए, he was a renowned scientist. वो कैसे थे? एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे या फेमस साइंटिस्ट थे। He was born, उसका जन्म कब हुआ? ऑन 15 अक्टूबर 1931 को उसका क्या हुआ? जन्म हुआ। एट कहाँ हुआ? एट धनुषकोडी के अंदर हुआ। और धनुषकोडी क्या है बच्चों? एक विलेज का नाम है। और ये कहाँ पड़ता है? रामेश्वरम डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु। कि तमिलनाडु जो स्टेट है उसके अंदर क्या है, एक रामेश्वरम डिस्ट्रिक्ट है, रामेश्वरम नामक जिला है, उसके अंदर धनुषकोडी गांव है, वहाँ उनका जन्म हुआ। अब उनके बात करें फादर के बारे में, तो his father जिनका नाम क्या था? जैनुलाब्दीन। उसके पिता जिनका नाम क्या था? जैनुलाब्दीन था। वो जे होकर, वो क्या थे? एक होकर मतलब फेरी वाले थे। And use to sell newspaper, और वो क्या बेचा करते थे? उनके फादर newspaper बेचा करते थे। वाइल his mother, जब जबकि उसकी जो माँ थी उनका नाम क्या था? आसियामा था। आसियामा जो कि क्या काम करती थी? वो जो household lady. Household lady किसको बोलते हैं? गृहस्थी संभालने वाली, मतलब जो घर का काम करने वाली जो लेडी थी, गृहिणी थी वो। अब उसके बाद बात करें तो डॉक्टर कलाम है वो केम आए फ्रॉम ए मॉडेस्ट फैमिली, मतलब डॉक्टर कलाम है वो कहाँ से बिलोंग, कैस, किससे, कैसे परिवार से बिलोंग करते थे? एक मॉडेस्ट परिवार से, शालीन परिवार से बिलोंग करते थे। ठीक है बच्चों, अब आगे अपन लिखेंगे कि ही हैड ए वन वर्क, कि कलाम जो थे यहाँ तक उन्होंने कार्य किया as a paper boy, paper boy के रूप में, मतलब घर घर जा कर के वह पेपर बांटा करता था, newspaper यानी कि वह डिस्ट्रीब्यूट किया करता था। टू सपोर्ट his father, किसको सपोर्ट करने के लिए? अपने फादर को सपोर्ट करने के लिए। ही फेस्ड प्रॉब्लम्स, और डॉक्टर कलाम जो थे उन्होंने प्रॉब्लम्स का सामना किया। एंड हार्डशिप मतलब कष्ट, यानी कि उन्होंने कष्ट भी सहने ऑफ मिडिल क्लास, यानी जो मिडिल क्लास मध्यम वर्ग की जो परिवार है, जो जो समस्याएं आती है, कष्ट आते हैं, वो सारे किसने फेस किए? यानी डॉक्टर कलाम ने किया। बट नेवर फ्राइटेंड, लेकिन कलाम है वो कभी डरे नहीं। एंड डिप्रेस्ड ऑफ फेलियर्स, और अब असफलता पर डिप्रेस में नहीं आए। He was a man of strong will power, वह कैसा पर्सन था? He was a man of strong will power, वो यानी वो पर्सन था स्ट्रॉन्ग will power वाला था, दृढ़ यानी कि इच्छा शक्ति वाला पर्सन था। He said, और उसके कोट्स है वो बहुत ज़्यादा फेमस है कलाम के, तो उसमें से कुछ एक मैं लिख रहा हूँ। उसने कहा, उन्होंने क्या कहा कि if you fail, अगर आप फेल हो जाते हो तो ने-, नेवर गिव अप, कभी आप गिव अप मत कीजिए, उसे छोड़िए मत, हार मत मानिए। बिकॉज फेल का मतलब क्या होता है? F A I L, fail means क्या होता है? फर्स्ट अटेम्प्ट्स इन लर्निंग, कि लर्निंग में यानी पहला प्रयास था आपका और उसमें आप फेल हो गए, तो कभी आप फेल हो जाए तो कभी गिव अप मत कीजिए, उसको दोबारा ट्राई कीजिए। ही ऑल्सो सेड, और उसने क्या कहा और भी उसने यानी कि बातें बोली कि ड्रीम्स आर नॉट दोज, कि ड्रीम्स है वो नहीं होते हैं विच कम, जो यानी आते हैं वाइल वी आर स्लीपिंग, जब हम सो रहे होते हैं, नींद में होते हैं, जो सपन आते हैं वो सपन नहीं होते हैं। बट ड्रीम्स कौन से होते हैं, सपन वो होते हैं those when you don't sleep, जब आप सो नहीं पाते हो उसे पूरा करने से पहले, या वो सपन होते हैं जो आपको सोने नहीं देते हैं। तो इस तरह से उनके यानी कुछ कोट्स है जो इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ही came to be known, और वे जाने जाते थे, किसके रूप में जाने जाते थे बच्चों, as the missile man of India, India के मिसाइल मैन के रूप में भी वे जाने जाते थे। और फॉर हिज वर्क, किस कारण से उनका वर्क था on the development of ballistic missile, कि उसने बैलिस्टिक नामक जो मिसाइल है उसका डेवलपमेंट यानी कि किया, जिसके कारण उसे मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। और किसके कारण, लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी, और उन्होंने व्हीकल टेक्नोलॉजी भी लॉन्च की, जिसके कारण उसे मिसाइल मैन के रूप में जाना जाता है। और ही सर्वर्ड, और उसने सेवाएं दी as the eleventh president of India, यानी कि इंडिया के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में भी वो सेवा दे चुके हैं, जो कि फ्रॉम कब से कब तक, 2002 से लेकर के 2007 तक, मतलब वो देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति भी थे 2002 से 2007 तक। और ही वॉज अवॉर्डेड, और उसे अवार्ड दिया गया, सम्मानित किया गया, किससे, भारत रत्न, यानी कि जो पुरस्कार था सबसे बड़ा, यानी जो पुरस्कार है, यानी कि उससे पुरस्कार से उसे सम्मानित भी किया गया। कब, इन 1997 के अंदर। अब बात करें डॉक्टर कलाम है वो डाइड, यानी वो मर गए ड्यूरिंग कब, एक कॉन्सर्ट, एक कॉन्सर्ट के दौरान एक संगीत गोष्ठी थी, उसके अंदर वो गए हुए थे, एक उसके अंदर वो गए हुए थे कहाँ, इन शिलोंग, शिलोंग के अंदर। कितने तारीख को, 27 जुलाई 2015 को उसकी मृत्यु हो गई। ऑन 15 अक्टूबर, और 15 अक्टूबर को doctor Kalam's birthday, doctor Kalam का जो बर्थडे है वो इस सेलिब्रेटेड, सेलिब्रेट किया जाता है in all schools of Rajasthan, यानी कि राजस्थान की सभी स्कूल्स के अंदर एज किसके रूप में, द स्टूडेंट्स डे, यानी स्टूडेंट डे के रूप में। तो इस तरह से बच्चों अपना जो आर्टिकल था thepersonwhoimpressedmemost, इस पे अपना आर्टिकल कंप्लीट हुआ। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा है। अगर आपको अच्छा लगा है तो video को लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.